के प्रिवाशा के परिवाशा क्या होती है कि खनीज किसे कहते हैं तो खनीज में क्या होता है कि बूमी के अंदार खनन्क्रिया के माददिम से मतलब भूमी में क्या करेंगे खनन क्रिया करेंगे और खनन क्रिया के माध्यम से कुछ परदार्थ निकल के सामने आएंगे उन परदार्थों में या तो बहतिक गुण होगा या फिर रासायनिक गुण होगा और यह परदार्थ मानों के लिए उप्योगी होगे तब जाके हम उनको क्या कह सकते हैं तब जाके हम इनको कहेंगे खनीज तो खनीज की परिवाशे क्या हुई कि भूमी के अंदर खानन क्रिया के मादम से निकाले गए वो परदार जिनके अंदर बहुतिक और रासानी गुण या तो बहुतिक गुण पाये जाएगा और दोनों गुण भी प प्रिकार के बारें बात करेंगे तो खनीज खनीजों के प्रिकार तो खनीज के प्रिकार होते हैं दो प्रिकार के होते हैं पहला लोग बात करते हैं उससे कहते हैं धात्विक खनीज कौन से खनीज धात्विक खनीज और दूसरे प्रिकार के जो खनीज होंगे वो होंगे ए एधात्विक खनीच मतलब खनीच जिन्में धातु का अंश पाय जाता है धात्वीक खनीच और इस धात्वी खनीज को भी हमने दो भागों में हमने इसको बाट दिया कौन-कौन से एक तो धात्वी खनीज हमने दो भागों बाट इसको एक हम कहेंगे लोग खनीज और दूसरे को हमने कह दिया एलोग खनीज तो हम लोग बात करते हैं कि हमने पहले कहा धात्वी खनीच, वो खनीच जिनमें दात्व का अंश पाई जाता है, धात्वी खनीच कहलेंगे, इनको हमने दो भागों में बाड़ दिया, लो खनीच और लो खनीच, तो लो खनीच किसे कहेंगे, वो खनीच जिसमें लोहे का अं हमने बोल दिया टंगस Capital हमने बोल दिया कोबल्ट ओकर ये खनीज कोण सो वे lose everything फिर म्लोग बात करते हैं तो अलोग हनीज कैसे कहते हैं वे खनीज जिसमें लोग का अंश नहीं पाया जाता अंश नहीं पाया जाता उसे क्या कहते हैं अलोहो खनीच इसके अंदर कौन-कौन चाहेगा सोना चांदी तांबा पीतल आधी चीज़ों हम लोग मान सकते हैं फिर हम लोग बात करते हैं धात्वे खनीच पढ़ने के बाद में हम लोग बात करेंगे ऐ धात्वे के खनीच वे खनीज जिनमें धातू का अंच नहीं पाया जाता वो क्या किलाएंगे एधात्वी के खनीज इन एधात्वी खनीजों का हमने बोल दिया उर्जा खनीज कौन सेंगर में उर्जा खनीच फिर में लोग बात करते हैं उर्जा खनीच केसे कहते हैं वे खनीच जिनसे उर्जा के हमें प्राप्ति होती हैं क्या कहलाएंगे उर्जा खनीच इस उर्जा खनीचों को हमने दो बागों में बाड़ दिया एक को हमने बोल दिया इंदल खनीज दूसरे को हमने बोल दिया अनुशक्ती खनीज अनुशक्ती खनीज तो इंदल खनीज किसे कहते हैं? वे खनीज जिनसे में उर्जया की प्राप्ती होती है वो क्या किलाएंगे? इंदल खनीज जैसे कोईला पेट्रोलियम और गैस ठीक है इसकी बाद हम लोग बात करते हैं अनुशक्ति खनीज वे खनीज जिन से हमें उर्जा तो प्राप्त होती है लेकिन छोटे छोटे अनुश से भी भयानक उर्जा उत्पन की जा सकती है उसे क्या कहेंगे अनुशक्ति खनीज इनमें कोनुश से आएगा जिसमें बात करते हैं यूरेनियम थोरियम परमानू आदिम कईची जोगम लोग समें डाल सकते हैं वो क्या करना हैंगे अनुशक्ति खनीज थाइक एफ़ वाचिंग इस वीडियो